दोस्तों, Bangladesh women versus Pakistan women's के बीच मैच स्टार्ट होगा मॉर्निंग में नौ बजे और ये ना वनडे फॉर्मेट में मैच है। रिसेंटली हम लोग ने दोस्तों दोनों टीम के बीच T twenty I series cover किया था। वन टू मतलब एक मैच जीता था पाकिस्तान वुमेन ने और दो मैच विन किया था बांग्लादेश वुमेन ने और वो सीरीज भी उन्होंने विन किया। अपना लास्ट मैच बांग्लादेश वुमेन हारे थे और अभी स्टार्ट होगा one day tournament. One day में इन दोनों के बीच जो रिसेंट हेड टू हेड्स वगैरह हुआ वो मैं आपके सामने रखने वाला हूँ इस वीडियो में। इसी के साथ दोस्तों आपको मिलने वाला है प्लेयर्स के रिकॉर्ड। सबसे पहले हम लोग इनके करेंट फॉर्म के बारे में डिस्कस करेंगे जो रिसेंटली टी ट्वेंटी I खेला है। उसके साथ टीम्स अगर कुछ चेंजेस करते हैं, मतलब बैटिंग ऑर्डर्स में अगर आगे पीछे करते हैं, कुछ भी चेंजेस करते हैं, वो क्या हो सकता है चेंजेस प्रोबेबल, वो भी मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। गाइस, आप अगर ध्यान से वीडियो अंत तक देखते हो ना इस मैच का, और ये वीडियो अगर अच्छे से देखते हो तो एक बेटर टीम बहुत इजीली खुद अपने से क्रिएट कर लोगे। बट स्टिल मैं आपको इस मैच के साथ साथ अगले मैच के coverage update demo team share करूंगा। टेलीग्राम पे जुड़ना है आपको टेलीग्राम, जिसका लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन एंड कमेंट सेक्शन में मिल जाएंगे। तो आते हैं इस मैच के एनालिसिस पॉइंट में। Bangladesh women versus Pakistan women नौ बजे इंडियन टाइम मैच स्टार्ट होगा मॉर्निंग में और ग्राउंड होगा मीरपुर। अब शेरे बंगला स्टेडियम में स्पिनर्स को बहुत ज़्यादा सपोर्ट मिलता है, ये पिच बहुत ज़्यादा स्लो है, बट because नौ बजे स्टार्ट होगा और ऑलरेडी यहाँ पे ना, मतलब हम आ, मैं बंगाल से बिलोंग करता हूँ, नॉर्थ ईस्ट में रहता हूँ, एकदम बंगाल का ऊपर में। तो दोस्तों यहाँ पे क्या होता है कि अभी ठंडा आ गया है, बहुत हद तक ठंडा आ चुका है। तो अगर आप देखोगे ढाका में, शेरे बंगला में, दोस्तों मीरपुर में, आपको यहाँ पे भी ठंडा दिखेगा। मतलब इनिशियली ना वो जो पिच होता है उसमें मॉइस्चर क्रिएट होंगे। तो मारूफा अख्तर अगर बॉलिंग फर्स्ट कर लेती है ना, उनको ट्राई कर सकते हो इस मैच में। वो अच्छी प्लेयर है और उनका जो स्विंग लगता है मुझे, बहुत कड़क स्विंग होता है इनका, इन स्विंगर जो होते हैं। और उनका प्रॉब्लम कहाँ पे होता है वो मैं आपको बता रहा हूँ। मुनीबा अली अगर ओपन कर लेती है सिद्रा नवाज के साथ, तो दोस्तों उनमें उनको प्रॉब्लम होगा सिद्रा अमीन के साथ थोड़ा बहुत, क्योंकि वो लेफ्ट राइट कॉम्बिनेशन होगा और लेफ्ट हैंडर्स को अगर वो बॉल डालती है ना, वो बॉल बाहर जाता है, वो विकेट में फिनिश होता ही नहीं है। और विकेट में जो फिनिश होता है वो दोस्तों लेग स्टंप का बाहर पिच होता है, तो एलबीडब्ल्यू प्ले में नहीं आते, तो वो उनको डिस्टर्ब कर सकती है। अदरवाइज अगर बैटिंग फर्स्ट होता है, बॉलिंग फर्स्ट होता है बांग्लादेश वुमेन से की डिफेंशियल प्लेयर होगा मारूफा अख्तर, ठीक है। सीरीज अभी one day T twenty I में दो बैट फर्स्ट एक बैट सेकेंड ने विन किया था, बट वो मैचेस हुए थे चट्टग्राम में। अब पाकिस्तान में लॉस लॉस वन, अब इनसे सिद्रा अमीन ओपन कर रही है बट परफॉर्मेंस अच्छा नहीं निकला। मुनीबा अली अगर ओपन करती है, देखो पहला मैच में इन्होंने सोलह बनाया था, अटैकिंग खेला था और ये लेफ्ट हैंडेड नाहिदा अख्तर के बॉल में स्वीप मारते हुए आउट हुआ था, मैंने वो मैच देखा। अगला मैच में ये रन आउट थे और लास्ट मैच में इन्होंने इकसठ ठोक के रखा है। तो विकी में एक बहुत ही शानदार चॉइस है, ट्राई कर सकते हो। बट अगर आप मेरे से पूछोगे तो ये इनकन्सिस्टेंट है। ग्रैंड लीग खेलोगे तो बिंदास ड्रॉप करना, स्मॉल लीग में रिस्क होगा इनको ड्रॉप करने में।
Bismah Maroof one day format में ये प्लेयर अच्छी है और ये हर मैच में स्टार्ट निकाला है, तो दोस्तों इनको अपनी टीम से ड्रॉप नहीं करोगे। ये बहुत ही डिफेंसिव क्रिकेट खेलेंगी, कभी भी नहीं सोचती है कि ढाई सौ रन बनाना है, मतलब पचास ओवर में तीन सौ तो छोड़ो, ढाई सौ भी नहीं। इनका लॉजिक होता है कि दो सौ बनाना है, दो सौ एक सौ अस्सी, ठीक है, और वो फाइटिंग टोटल है, सच में मीरपुर में वो फाइटिंग टोटल है। तो दोस्तों ये ना आपको तीस चालीस तो बहुत ईजिली बनाते हुए दिखेंगी। तो बैटिंग सेक्शन में बेस्ट पिक। अलिया रियाज ने लास्ट मैच में दो विकेट निकाला था, मैं शौक था इस सीरीज में इन्होंने ज़्यादा बॉलिंग नहीं किया, बट मीरपुर में और भी ज़्यादा स्पिन फ्रेंडली पिचेस होते हैं, तो अलिया रियाज फिलहाल मैं नहीं रखूँगा। आप चाहो तो रख सकते हो, पक्का इनको बैटिंग मिलेंगी। बैटिंग फर्स्ट हुआ तो ट्राई करना है तो करो। निदा दर बेस्ट पिक है as a player, as captain vice captain pick भी रहेंगी, तो ये मस्ट पिक प्लेयर हो जाती है दोस्तों निदा दर, ठीक है। इनको तो आप ड्रॉप रोटेट करने का सोच भी नहीं सकते हो और कैप्टन वाइस कैप्टन बिंदास इनको बना सकते हो निदा दर को। नटालिया परवेज मैं इग्नोर कर दूंगा, नजवा अलवी को मैं इग्नोर करूंगा। उम्मे हानी आपके लिए डिसेंट चॉइस है, चार चार ओवर डाल रही है, इंपॉर्टेंट ऑप्शन रहेंगी दोस्तों चार ओवर डालने वाले बॉलर उम्मे हानी। वहीदा अख्तर ने चार ओवर डाला, एक विकेट निकाला, चाहो तो ट्राई कर सकते हो, बट ये वनडे फॉर्मेट है, ये टी ट्वेंटी नहीं है, यहाँ पे ज़्यादा अटैकिंग क्रिकेट नहीं दिखेगा, मैं नहीं लूँगा। उम्मे हानी को मैं क्यों लूँगा, क्योंकि स्पिन फ्रेंडली विकेट्स होते हैं तो स्पिनर्स को हेल्प मिलेगा। अगर बॉलिंग फर्स्ट होता है इनको जरूर ट्राई करना, और ये ना बैटिंग से भी पॉइंट्स दे सकती है। नशरा संधू, सदिया इकबाल, तो दोस्तों आपको आँख बंद करो और बाई डिफॉल्ट पीक में डाल दो दोस्तों, इनको तो ड्रॉप रोटेट करने का गलती से भी सोचना मत। किसके बारे में मैं बताया दोस्तों आपको, मैंने बताया दोस्तों नशरा संधू, सदिया इकबाल, ये दोनों टॉप नॉच प्लेयर है इस टीम का। और ये अगर बॉलिंग फर्स्ट में बॉलिंग डालेंगे ना, दस में से मुझे तो लगता है एक से दो ओवर दोनों ने मिडन डालना है। तो दोस्तों इतनी अच्छी प्लेयर है, बाय डिफ़ॉल्ट पिक होना चाहिए आपके लिए, तो आप क्यों इनको ड्रॉप करोगे, इंपॉर्टेंट ऑप्शन है और टीम में भी आपके मस्ट पिक बना के रख लेना, ठीक है। अगले ऑप्शन में आते हैं हम लोग दोस्तों, अगले ओपनिंग बॉलर वहीदा अख्तर, सदिया इकबाल, निदा, वहीदा अख्तर, नशरा संधू, निदा दर आपको डेथ में करते हुए दिखेंगी। बेसिकली डियाना बाइक अगर खेल लेती है ना, जो हाई पॉसिबिलिटीज है डियाना बाइक आपको खेलते हुए दिखेंगी, तो दोस्तों उनको अपनी टीम में ट्राई कर सकते हो, अच्छे ऑप्शन है दोस्तों। कौन, डियाना जी, ठीक है। अब आते हैं दोस्तों कौन, बॉलिंग फर्स्ट डियाना बाइक, ठीक है, क्योंकि वो थोड़े से चांसेस होते हैं कि डेथ में विकेट निकाले, बट वो मस्ट पिक प्लेयर नहीं है, बट बॉल फर्स्ट चाहो तो ट्राई कर सकते हो दोस्तों, ओके। दोस्तों ये टी ट्वेंटी I का ओवर डिस्ट्रीब्यूशन था, ज़्यादा फ़ायदा नहीं देगा, हम लोग नहीं लेंगे फिलहाल। बेसिकली सदिया इकबाल डेथ में कर सकती है। वनडे में देखो वुमेंस क्रिकेट में डेथ ओवर्स तक मैचेस बहुत कम जाते हैं, तो स्टिल अगर जाते हैं दोस्तों सदिया आपको करते हुए दिखेंगी, डियाना बाइक करते हुए दिखेंगी अगर खेलती है। और डीना डियाना बाइक ने देखो हेड टू हेड जो रिसेंटली टी ट्वेंटी I हुआ उसमें एक मैच में दो विकेट निकाले थे, एक मैच में एक विकेट, ठीक है। ये तो रिसेंट फॉर्म हो गया इनका। अगर ओवरऑल ओडीआई करियर का रिकॉर्ड देखोगे तो मुनीबा अली ने तैंतीस मैच में ओडीआई में चौबीस के एवरेज से सात सौ चौवन रन बनाया है।
आ, बहुत अच्छा रिकॉर्ड तो नहीं है, रिकॉर्ड के हिसाब से आप मस्ट बी प्लेयर तो नहीं बनती। नजवा भी इग्नोर करेंगे। सिद्रा नवाज ने नौ का एवरेज से रन बनाया, तो दोस्तों ये है नहीं फिलहाल। सिद्रा नवाज खेल रही है पाकिस्तान ए इमर्जिंग टीम के लिए, पाकिस्तान में मैच हो रहा है गद्दाफी में, वो सीरीज़ भी मैं कवर कर रहा हूँ, ट्राई सीरीज़ है वो। बिस्मा मारूफ 127 मैच 30 का एवरेज है वनडे में, ये सबसे सॉलिड प्लेयर है, बाय डिफॉल्ट प्लेयर होना चाहिए। बिस्मा मारूफ बेस्ट बैटर है वुमेन्स क्रिकेट पाकिस्तान में। अम्बेर कियानत इग्नोर करेंगे हम लोग, ये भी दोस्तों मोस्ट प्रोबेबली उसी स्क्वाड में है, कहाँ पे वेस्ट इंडीज़ वुमेन के साथ जो ट्राई सीरीज चल रहा है वो। सिद्रा अमीन सत्ताईस का एवरेज है वनडे में, वेरी डिसेंट चॉइस, और इन्होंने साउथ अफ्रीका के अगेंस्ट वनडे में बहुत अच्छा क्रिकेट खेला, not a bad choice, बिंदास ट्राई कर सकते हो दोस्तों, अच्छे ऑप्शन रहेंगी सिद्रा अमीन। इराम जावेद 21 मैच बाई दो सौ बाईस रन है, बारह का एवरेज से। सदाफ शमा छः मैच में एक सौ अठारह रन है, चौबीस का एवरेज है। नटालिया परवेज तीन मैच इकतीस रन, चौदह ओवर एक विकेट है, इग्नोर करना इनको। सदाफ शमास को भी इग्नोर करना। निदा दर एक्सपीरियंस है, बट इनका वनडे में एवरेज देखो सिर्फ उन्नीस का एवरेज है, बट 94 विकेट्स। बॉलिंग अच्छी कर लेती है, बट इनका रिसेंट फॉर्म ना बहुत ख़राब है, बहुत ही पुअर फॉर्म से ये जा रही है निदा दर, तो आप बिना कैप से भी जा सकते हो, बट टीम में रख लो। सेफ कैप्टन भी है स्मॉल लीग के रिस्पेक्ट में। अलिया रियाज में 26 का एवरेज है, वनडे में इसका एवरेज अब अच्छा है, 10 विकेट है, बॉलिंग कम करती है। उमैमा सोहेल पाकिस्तान वुमेन्स का स्क्वाड में। दियाना बाइक दोस्तों पचास ओडीआई मैच में 340 ओवर चौवालीस विकेट, बॉल फर्स्ट लेना है, बॉल सेकंड ड्रॉप। सदिया इकबाल आपके लिए मस्ट पिक प्लेयर होनी चाहिए दोस्तों, इनको ड्रॉप रोटेट नहीं कर सकते हो। ओ और नशरा संधू को आप ड्रॉप रोटेट नहीं कर सकते हो। छप्पन सदिया ने पंद्रह मैच में सोलह और नशरा ने छप्पन मैच में चौहत्तर विकेट निकाला वनडे में, बढ़िया कैप्टन पिक रहेंगी Nashra Sandhu, specially ball first, ठीक है। बॉल सेकंड भी बना सकते हो, but depends on their batters, अगर उनके बैटर्स रन नहीं बनाएंगे तो ये डिफेंड क्या करेंगी। उम्मे हनी ने तीन ओडीआई मैच में तीन विकेट निकाला। दोस्तों उम्मे हनी ना सीरियस चॉइस है, क्योंकि ये बैट बॉल दोनों से आपको पॉइंट्स कवर करते हुए दिखती है। बांग्लादेश वुमेन से अगर आप देखना one one and loss, probable batting में ना शमीमा सुल्ताना आपको ओपन करते हुए दिखेंगे सुमैया अख्तर के साथ, वन डाउन शोभना मोस्त्री, फिर निगत सुल्ताना, फिर शोर्ना अख्तर। अगर आप देखोगे यहाँ पे ना शमीमा सुल्ताना आपके लिए वेरी डिसेंट और प्रोमिनेंट चॉइस है, but because T twenty ice का बात अलग है और वनडे का बात अलग है, तो मैं बैटर्स को कम ही लूँगा, ठीक है। मैं बैटर में से निगर को लूँगा जिन्होंने रिसेंटली टी ट्वेंटी I में ज़्यादा कुछ खास कर नहीं पाया, बट इनका बॉलिंग तगड़ा है। शोर्ना अख्तर ट्राई कर सकते हो, बैट बॉल दोनों से पॉइंट देती है, बट शोर्ना का ओवर का गारंटी नहीं है। ओवर का किसका गारंटी है? शरीफा खातून अगर खेलती है, बट स्टिल ये मस्ट बी प्लेयर नहीं है। जो मस्ट बी प्लेयर है वो नहीदा अख्तर, रबिया खान, ये दो प्लेयर मैं ना इस मैच में अगर संजीदा अख्तर खेलता है तो मैं ले लूँगा, क्योंकि ये लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स है और ये ओपोनेंट बांग्ला पाकिस्तान के पास दो लेफ्ट हैंडेड बैटर है, बाकी सब राइट हैंडेड है। फरिया इस्लाम मैं नहीं लूँगा, मैं पेसर्स को रखूँगा ही नहीं है, मुझे नहीं लगता फरिया इस्माइल इस मैच में खेलेंगी। इस मैच में आपको मरूफा अख्तर खेलते हुए दिखेंगी, जिन्होंने ओडीआई टी ट्वेंटी I में ज़्यादा कुछ खास परफॉर्मेंस नहीं दिया, बट अगर बॉल फर्स्ट होता है तो मैं लूँगा, बॉल सेकंड ड्रॉप। फहीमा खातून को ट्राई कर सकते हो, ये आपको लेग ब्रेक बॉलिंग करते हुए दिखती है और ये डेथ में भी आ जाती है, ठीक है।
ये ओवर्स डिस्ट्रीब्यूशन ज़्यादा मायने नहीं देगा। अब देखो one day series, one day का इंटरनेशनल में रिकॉर्ड चौबीस का एवरेज है निगर सुल्ताना, बट बहुत क्वालिटी प्लेयर है, विकी प्लस बैटिंग दोनों से आपको पॉइंट्स प्रोवाइड करते हुए दिखती है। शमीमा सुल्ताना इग्नोर। दोस्तों फरगाना हक, ये ना मुझे लगता है कि इसको इनको खिलाना चाहिए, इनको ना टीम नहीं खिलाते हैं, बट ये एक बहुत ही सॉलिड प्लेयर है दोस्तों। और जो सबसे इम्पॉर्टेंट बात है फरगाना हक का, ये ना अटैकिंग भी खेल सकती है और डिफेंसिव भी खेल सकती है, तो इनको अपनी टीम में ट्राई कर सकते हो दोस्तों, not a bad choice. और मैं तो बोलूँगा दोस्तों बहुत ही अच्छी चॉइस है, मस्ट भी प्लेयर है और कैप्टन वाइस कैप्टन भी इनको बना सकते हो अगर ग्रैंडली खेल रहे हो और अगर बैटिंग फर्स्ट होता है। इवन जो इंडिया के अगेंस्ट मैच हुआ ना, उसमें भी इन्होंने बहुत ही अच्छा क्रिकेट खेला था दोस्तों। अभी भी मुझे याद है इंडिया के अगेंस्ट दोस्तों ये बहुत बहुत अच्छा परफॉर्मेंस था। बांग्लादेश वुमेन का विनिंग का रीज़न ही था फरगाना हक का बैटिंग कंसिस्टेंट है। देखो ओडीआई में रिसेंटली एक सौ एक हंड्रेड भी है, फोर्टी सेवन है, ट्वेंटी सेवन, ट्वेंटी फोर। अगर ये खेलती है तो ये best of best differential pick होंगी। मुर्शिदा खातून मैं नहीं लूँगा क्योंकि ये टी ट्वेंटी I में स्लाइटली बेटर है। वनडे में देखो सिर्फ सत्रह का एवरेज। शोभना मोस्त्री एकदम से दोस्तों एवरेज कम है, आठ मैच में तिरपन रन। सुमैया अख्तर को मैं तो इग्नोर ही करूँगा। यहाँ पे आ, हमें किसको लेना है दोस्तों, देखो बड़े नाम जो है ना, जो इंपॉर्टेंट नाम है उन्हीं के साथ स्टिक रहो। रितु मोनी अभी बॉलिंग कम करती है तो नहीं लूँगा। साथी रानी, ये सब डिफरेंशियल पिक इवन मैं ग्रैंड लीग में भी ट्राई नहीं करने वाला। शौर्ना अख्तर ट्राई कर सकते हो, ओडीआई में रिकॉर्ड ज़्यादा अच्छा नहीं है बट रिसेंटली अच्छा क्रिकेट खेला है इन्होंने, बॉलिंग बैटिंग दोनों करते हुए दिखे है टी ट्वेंटी आइस में। दिशा विश्वास, इनका डोमेस्टिक में रिकॉर्ड बहुत अच्छा है, तैंतीस मैच अट्ठाईस विकेट है, दो सौ सोलह, बट ये राइट मीडियम है, मैं नहीं लेने वाला। शरीफा खातून डिफेंशियल है, पाँच टी ट्वेंटी में सत्रह ओवर छः विकेट नहीं था बाई डिफॉल्ट। मरूफा छः मैच में सात विकेट। मरूफा आपको ओ ना बहुत ही अच्छी बॉलिंग करती है, बॉल अगर फर्स्ट हुआ इनको स्विंग भी मिलेगा, अगर डेथ में कराई तो सही है, मेडन भी इनको मिल सकता है, तो मारूफा बॉल फर्स्ट ट्राई करना है। नहीं अख्तर बाई डिफॉल्ट पिक। संजीदा का देखो सत्रह टी ट्वेंटी में सत्रह विकेट है और ये ट्राई कर सकते हो, ठीक है। ज़्यादा वनडे नहीं खेला है इन्होंने। फहीमा ने वनडे खेला है तीस मैच में सिर्फ पंद्रह विकेट, बॉल फर्स्ट ट्राई करना है तो करो। रबिया खान आपके लिए बाई डिफॉल्ट है, चार मैच पाँच विकेट है, अच्छा लेग स्पिन हो रहा है इनका। सुल्ताना खातून ऑफ ब्रेक बॉलर है, अगर सुल्ताना खेलता है तो रख लेना, पाँच मैच चौवालीस ओवर छः विकेट। दो मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया, मैंने दो बता दिया ऑलरेडी कि क्या है दोस्तों, लेग लेफ्ट हैंडेड बैटर है, तो इनका तो रोल पक्का रहने वाला है दोस्तों, तो इनको अपनी टीम में ट्राई ज़रूर कर लेना। इसका मैं बात कर रहा हूँ दोस्तों सुल्ताना खातून का, ठीक है। अगर खेलते हैं दोस्तों मस्ट बी प्लेयर होना चाहिए। सलमा खातून डिफरेंशियल हो सकता है, सलमा खातून या फिर दोस्तों सुल्ताना खातून, जो भी खेलती है ना, ऑफ ब्रेक बॉलर है, सलमा का एक्सपीरियंस ज़्यादा है, सलमा खेलता है तो और भी बेटर होगा, ट्राई कर लो, क्योंकि ओपोनेंट के पास दो टॉप में लेफ्ट हैंडेड बैटर है और पक्का पक्की दोस्तों ये आपको बॉलिंग करते हुए दिखेंगी और बहुत ही डिसेंट बॉलर है, टीम में रख लेना है, ठीक है। और कहाँ गया यहाँ पे फरिया इस्लाम को इग्नोर करेंगे। यहाँ पे क्या हुआ, हेड टू हेड रिकॉर्ड, अब ये एक इंपॉर्टेंट पार्ट है। 2022 में जब लास्ट वनडे खेला था दोनों टीम, अभी भी आपने लाइक नहीं किया दोस्तों रिक्वेस्ट आएगा लाइक कर दो, अपने दोस्तों के साथ वीडियोस को शेयर भी कर दो और ज़रूर से टेलीग्राम जुड़ जाओ, क्योंकि जो final coverage update and demo team होगा ना इस मैच का एंड अगले मैचेस का, वो मैं आपको टेलीग्राम पे शेयर करने वाला हूँ।
अब देखो हेड टू हेड रिकॉर्ड में क्या हुआ, हाँ, यहाँ पे टॉप टू थर्टी फोर बनाया बांग्लादेश ने, दो सौ चौंतीस रन बनाया सात विकेट से, जो वुमेन्स क्रिकेट में बहुत होता है, पाकिस्तान वुमेन चेस नहीं कर पाया, ठीक है। और ये मैच हुआ था हैमिल्टन में, मतलब न्यूजीलैंड में, आईसीसी वुमेन्स वर्ल्ड कप में। टॉप स्कोरर फरगाना था, देखो मैंने जो आपको बोला डिफेंशियल कैप्टन पिक, इकहत्तर, फोर्टी सिक्स निगर का, शर्मिन का चौवालीस। अगर ये फरगाना खेला ना तो ये टीम बेटर खेलेगा। बेस्ट बॉलर फहीमा, देखो तीन विकेट निकाला, रुमाना ने दो, रुमाना है नहीं बट वो लेग स्पिनर है, सलमा ने एक, जहानारा ने एक। पाकिस्तान जब चेस कर रहा था, पाकिस्तान से सिद्रा अमीन ने दोस्तों एक सौ चार बना लिए थे, नहीदा अख्तर ने फोर्टी थ्री, बिस्मा सिर्फ इकतीस। और यहाँ पे बेस्ट बॉलर था नसरा, देखो तीन wicket, Fatima, Nida, Umaima, Sohail one wicket each. Nida Dar ज़्यादा रोल नहीं था, सिर्फ एक विकेट था। फिर दो हज़ार इक्कीस में जब मैच हुआ उसमें टॉप स्कोरर निदा थे एट्टी सेवन, अलिया का इकसठ और मुनीबा का बाईस। बेस्ट बॉलर थे नसरा, उमैमा दो विकेट ईच, उमैमा है नहीं, Anam, Fatima, Nida one wicket each, Nida bowling से सिर्फ वन विकेट। जो बॉलर थे दोस्तों टॉप स्कोरर जो थे बांग्लादेश से दोस्तों दो रन बना लिए थे, बांग्लादेश चेस कर लिया था इन्होंने। रुमाना ने फिफ्टी है नहीं, फरगाना फिर से फोर्टी फाइव। देखो बिस्मा का नाम ज़्यादा नहीं दिखेगा, ज़्यादा निदा का नहीं दिखेगा, निदा का एट्टी सेवन दिखेगा बॉलिंग से एक विकेट, बट फरगाना कंसिस्टेंट है सबसे ज़्यादा। रितुमनी तैंतीस, बॉलर में से रितुमनी, नहीदा अख्तर फिर से दो विकेट मिला था, सलमा रुमाना का एक। देखो सलमा यहाँ पे भी नाम है और यहाँ पे आपको दिखेगा दोस्तों कहाँ गया, यहाँ रहा, फिर से सलमा खातून का नाम है। तो कुछ नाम आपको दिखेंगे बार बार, सलमा खातून, फरगाना हक, ये बांग्लादेश से बहुत अच्छा ट्रम्प प्लेयर है, क्योंकि मुझे ऐसा लगता है ना समहाउ इनका सिलेक्शन सबसे लेस होने वाला है और ये अगर आप रखोगे अपनी टीम में तो आपके लिए अच्छा रोल प्ले करते हुए दिखेंगे। तो हम लोग चलते हैं फिलहाल ड्रीम इलेवन टीम में। अब तक वीडियो को लाइक नहीं किया दोस्तों लाइक कर दो, अपने दोस्तों के साथ वीडियो को शेयर करो और फटाफट से जुड़ जाओ टेलीग्राम, इसका लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन एंड कमेंट सेक्शन में मिल जाएंगे। चलते हैं ड्रीम इलेवन टीम में। दोस्तों फिलहाल जो मेरा टीम रहेगा ना उसमें मैंने वाइस कैप्टन निदा जी को बना लिया और कैप्टन बनाया नहीदा अख्तर। अगर बॉल फर्स्ट होता है नहीदा ही कैप्टन रहेंगी, बट बॉल सेकंड होता है ना नहीदा को बिना कैप्टन से भी जा सकते हो। मैंने यहाँ पे एक चीज़ आपको बताना है, एक पॉसिबिलिटीज़ है कि ये ना इनको इनको देख के खेले, जैसे कि हुआ क्या, बांग्लादेश निदा को देख के खेल जाए और पाकिस्तान दोस्तों नहीदा को देख के खेल जाए। तो बेसिकली पाकिस्तान वुमेन टारगेट करने वाले दोस्तों इस मैच में कि इनको और रबिया को ज़्यादा विकेट ना दे और इनको डिफेंसिवली खेले। एग्जैक्टली ये जो टीम है ना बांग्लादेश, ये टारगेट करेंगी नीदा को एंड नशा को दोस्तों डिफेंसिवली खेले। तो यहाँ से ना दो कुछ प्लेयर्स निकल के आ जाएंगे जिनको मार्किंग में टीम नहीं रखेगा और उनको विकेट मिल सकता है। मुझे उनमें से एक लगता है सदिया इकबाल का नाम और एक लगता है सलमा खातून का नाम। बहुत ही बढ़िया कैप्टन पिक रहेंगी ग्रैंड लीग में ये दो प्लेयर, सदिया इकबाल और सलमा खातून, क्योंकि देखो अगर ओपोनेंट मार्क करके खेलेगा ना तो बॉलर्स को बॉलिंग करने में मुश्किल होता है और वो ज़्यादा बेटर बॉलिंग नहीं कर पाते। तो वैसे में दोस्तों आपको रिस्क लेके ये कुछ चांसेस लेना है। तो फिलहाल ये रहेगा मेरा कवरेज इस मैच का। इस मैच के रिलेटेड कुछ भी और अपडेट हुआ, नेक्स्ट मैच के कवरेजेस हुए या फिर हुआ डेमो टीम्स, आपके साथ दोस्तों शेयर करने वाला हूँ टेलीग्राम पे। जुड़ना है आपको टेलीग्राम, इसका लिंक मिलेगा वीडियो के डिस्क्रिप्शन एंड कमेंट सेक्शन में। वीडियो पसंद आए तो लाइक कर देना, अपने दोस्तों के साथ वीडियो को शेयर कर देना और फटाफट से ज्वाइन हो जाओ दोस्तों Telegram final update demo teams के लिए। Thank you दोस्तों, मिलते हैं मैच टाइम पे टेलीग्राम पे।